दोस्तों ये हार्ट टचिंग वीडियो, मोटिवेशनल स्टोरी शुरू करने से पहले एक मोटिवेशनल कोट आप सब दोस्तों के लिए छोटी-छोटी खुशियां ही तो जीने का सहारा बनती है छोटी-छोटी खुशियां ही तो जीने का सहारा बनती है क्वाईशों का क्या वो तो पल-पल बदलती है। चलिए आज आज आपको एक लाइफ चेंजिंग मोटिवेशनल स्पीज सुनाता हूँ। आपको इस कारी को सुनकर निश्यत जीवन का मुल्ले समझ में आ जाएगा। दोस्तो एक व्यपारी को 10 लाइफ के मुनाफ़ का विश्वास था। परंतु किसी आकस्मिक परिस्तिति के कारण केवल 2 लाइफ रुपे का लाइफ हुआ। इससे उसके मन पर बहुत अगहात लगा। उसे कई दिनों तक नींद नहीं आई। हर वक्त परिशान रहता और बस वही सोचता रहता कि काश उसने ऐसा किया होता, काश वैसा किया होता तो मुनाफ़ा बहुत हो जाता और अपने आपको कोस्ता रहता और अपने आपको सोच सोच कर पीडित करता रहता। पर उसकी पत्नी का दृष्टी कौन सक्रात्मक था। एक दिन उसने अपने पती को समझाया कि देखिए, हमें एक पैसे का भी घाटा सेहन नहीं करना पड़ा। अंगिनत ऐसे बहुत सारे व्यक्ति हैं जो जीवन में एक लाख रुपे का कभी दर्शन भी नहीं कर पाते। उनकी तुल्ना में हम सुखी और सम्रिद्ध हैं। आप अकारण ही दुखी हो रहे हैं। आपको जो लाब हुआ है उसे प्रसंता से स्विकार करना चाहिए ना की दुख लेना चाहिए। दोस्तो लाइफ की छोटी-छोटी घटनाओं में दृष्टी भेद आपके एटिट्यूट से बहुत बड़ा अंतर पैदा कर देता है। एक घटना से और समझने की कोशिश कीजिए कि पिता ने पुत्रों को आदा आदा गलास दूद पीने को दिया। एक बेटे ने कहा गलास आदा खाली है। दूसरे बेटे ने कहा आदा भरा है। दोनों को तातपर्रे एक था। लेकिन जिसका नेगेटिव एटिटूड था उसका ध्यान अभाव की और गया। तता जिसका चिनतन पॉजिटीव एटिटूड में था उसका भाव की और गया। आप लोगों को नहीं लगता कि सब को अपनी थाली रूखी प्रतीत होती है ततो दूसरों की थाली में अधिक चिकनाट का अनुभव होता है कुछ लोग यूट्यूब, टिक टॉक, फेस्बुक आदी पर ये जरूर सोचते होंगे कि मैं तो इतना अच्छा कंटेंट बनाता हूँ और मेरा वीडियो बहुत कम लोग देखते हैं और बहुत कम लोग चैनल को सबस्क्राइब करते हैं और वो साथ-साथ ये भी सोचके उन लोगों को कोस्ते होंगे कि वो देखिए उनको जो abusive language यूज करके वीडियो बनाते हैं और उसका वीडियो इतना चलता है, इतने सबस्क्राइबर हैं उसके दोस्तो इस मनोवृती में सुधार लाना चाहिए दूर से परवत मनोरम प्रतीत होता है पर निकट पौच में पर उसका आकरशन खतम हो जाता है ऐसा देखा गया कि कुछ लोग अपने परिवार के वातावरण से व्यर्थी असंतुष्ट और दुखी प्रतीत होते हैं प्रयाए उन्हें दूसरे परिवार में अधिक सुख शान्ती के दरसन होते हैं पर जब वे उनकी अंतरंग स्तिती से परिचित होते हैं तो स्वेम के अग्यान पर हसने लगते हैं दोस्तो सुख और दुख सफलता और असफलता भाई के समान हैं दोनों धूप चायां की तरह सदा साथ रहते हैं हर व्यक्ती को अपनी लंबी जिंदगी में खटे मिठे पदार्तों के समान दोनों को अस्वाद चखना होता है इसके लिए सहे अस्तित को आज तक कोई मिटार नहीं सका है दोस्तो मैं उमीद करता हूँ कि इस व्यपारी की लाइफ चंजिंग मोटिवेशनल स्टोरी वाले वीडियो ने आपके दिल को भी जरूर चुआ होगा और इसे सुनकर निश्चत आप में भी पॉजिटिव एटिट्यूड जरूर आएगा चलिए जल्द फिर मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ आपका दिन मंगल मैं हो सर्व के लियागा दोस्तों यदि आप ये वीडियो प्रवीन जैन कोचर यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जूर दबाए और फेस्बुक पे देखने वाले मित्र पेज को लाइक कर सीफर्स्ट जूरूर करें